हेलो गाइस, हम अब चैप्टर के लास्ट पार्ट में आ चुके हैं, जिसका टाइटल है reorganisation of states. अब ये इस चैप्टर के हम लोग जो लास्ट पार्ट है इसमें ये डिस्कस करेंगे कि आफ्टर क्या बोलते हैं इंडिपेंडेंस हमारे स्टेट्स में जितनी प्रॉब्लम्स आई, like integration of states of freedom of princely states and uniting them into the part of India, ठीक है। इसके अलावा एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट जो आज जो इंडिया हम देखते हैं उसको बनाने में एक और जो मेजर हर्डल थी उसको कैसे कवर अप किया गया या उसको कैसे पार किया गया, उसके रिगार्डिंग हम इस लास्ट पार्ट में पढ़ेंगे, ठीक है। तो इसके अंदर हम reorganisation of states पढ़ेंगे। तो आप ये सोचोगे जी कि ये reorganisation of states क्यों है, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्टेट्स क्यों नहीं है। पहला पॉइंट तो ये है जी कि ये चैप्टर का जो ये पार्ट, इसका मतलब क्या है। इसका मतलब सिंपल है कि जो स्टेट है हमारा, जो सेंटर एक गवर्नमेंट बनी, उसके बाद जो हमारा एक जो इंडिया बना, उस इंडिया का जो पूरा टेरिटरी था उसको कैसे डिवाइड करे, ऑर्गेनाइज करे स्टेट्स के तौर पे, डिफरेंट स्टेट्स के तौर पे, ठीक है। तो फिर हमारे पॉइंट पे यहाँ पे एक बात ये आती है कि ऑर्गेनाइज, ऑर्गेनाइज तो पहले से थे स्टेट्स, जैसे ब्रिटिशर्स जो थे, जो प्रिंसली स्टेट्स थे, उनमें ऑलरेडी स्टेट्स की बाउंड्री डिफाइंड थी, तो हमें फिर से डिफाइन करने की ज़रूरत क्या पड़ी। और इसके अंदर एक और पॉइंट ये आता है जी कि ब्रिटिशर्स ने जो ये हमारे स्टेट्स को ऑर्गेनाइज़ किया था, उनकी जो टेरिटरीज थी, उनके जो इंडिया में उनके जो टेरिटरीज वो कंट्रोल कर रही थी, अपार्ट फ्रॉम प्रिंसली स्टेट्स, उनकी जो अपनी पर्सनल टेरिटरी वो डायरेक्टली जो कंट्रोल कर रहे थे, उसको तो उन्होंने ऑर्गेनाइज पहले से ही कर रखा था। तो हमें क्या ज़रूरत पड़ी जी कि हमें रीऑर्गेनाइज करने की ज़रूरत क्यों पड़ी। तो सबसे पहला पॉइंट है जी, जो ब्रिटिशर्स थे उन्होंने ऑर्गेनाइज कैसे कर रखा था उसको समझ लेते हैं। उन लोगों ने जो स्टेट्स थे उनको अपने बेनिफिट्स के हिसाब से ऑर्गेनाइज किया हुआ था। फॉर एन इंस्टेंस, जहाँ तक उनका एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल जहाँ तक हो सकता था, जितना एक पॉसिबल एरिया में नीडेड एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल हो सकता था, उस कंट्रोल के बेसिस में उन्होंने अपने स्टेट्स को डिवाइड कर रखा था। जैसे for an instance certain major हर एक और ब्रिटिशर्स का मेजर एक ग्रुप है, या एक क्या बोल सकते हैं जी कि आप एक मेजर पॉइंट है, वहाँ से जितना एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल एक ब्रिटिशर, हम ब्रिटिशर्स को मिल सकता था उतना उन्होंने किया, और जितनी उनकी नीड थी उनके अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से उन्होंने उस ए, ए, और स्टेट्स को ऑर्गेनाइज किया जो कि इतनी इस ये पार्ट संभालेगा। उसके बाद जो दूसरा ऑर्गेनाइजेशन था, जो मेजर ऑर्गेनाइजेशन था, वो दूसरा जितना उनके हिसाब से एबिलिटी है, उनके हिसाब से जो सही है उतना वो संभालेगा, ठीक है। तो उन्होंने इस तरीके से इसको डिवाइड कर रखा था। अब आपको ये सोचने पे सोचना चाहिए कि कि उन्होंने जो ये डिवाइड किया था उसमें दिक्कत क्या थी। अगर ऑर्गेनाइजेशन ऑर्गेनाइजेशन को मतलब स्टेट को अपने तरीके से उनके कंट्रोल के हिसाब से अगर उन्होंने डिवाइड कर रखा था तो आसान था ना सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए भी, जो नई सरकार बनी वो भी उसी तरीके से उसको डिवाइड करके रख देती, उससे उसको नुकसान क्या होता जी कि वो और आसानी से कंट्रोल कर पाती, क्योंकि ब्रिटिशर्स तो कंट्रोल कर ही रहे थे उसी हिसाब से। तो अब सेंट्रल गवर्नमेंट को ज़रूरत क्या पड़ी रीऑर्गेनाइज करने की स्टेट्स को? तो सबसे बड़ी रीज़न ये थी कि जो स्टेट ऑर्गेनाइज किए हुए थे वो सारे के सारे ब्रिटिशर्स के कंट्रोल के हिसाब से थे। वो ना हमारी जो पब्लिक थी, कॉमन जनता थी, उसकी जो एक लैंग्वेज के हिसाब से होती है या उसके कल्चर के हिसाब से, उसके लिविंग स्टैंडर्ड के हिसाब से, उस हिसाब से नहीं थी। फॉर एन इंस्टेंस यहाँ पे अगर हम बोले तो ना लिंग्विस्टिक बेसिस पे डिवाइडेड थी और ना ही कल्चरल और कल्चरल प्रायोरिटी के बेसिस पे डिवाइडेड थी। कल्चरल प्रायोरिटी मतलब रहन सहन, वेशभूषा, खान पान कैसा होता है उस हिसाब से डिवाइडेड नहीं थी। ठीक है, तो अब हमारी जो नई सरकार बनी उसके ऊपर ये दामोदर ज़िम्मेदारी पड़ी कि वो स्टेट्स को कल्चरल और लिंग्विस्टिक बेसिस पे डिवाइड करे और प्रॉपरली डाइवर्सिफाई करे हमारे स्टेट्स को। तो इसी बेसिस पे जो कांग्रेस उस टाइम की सबसे बड़ी सर क्या बोलते हैं पार्टी थी, जो हमारी फ्रीडम स्ट्रगल की पार्टी थी, उसने ना 1920 में ही 1920 में ही नागपुर सेशन में ये डिसाइड कर लिया कि वो ना अपनी जो प्रोविजनल कांग्रेस कम्युनिटीज़ कमिटीज़ है वो सारी की सारी लिंग्विस्टिक जोन के हिसाब से करेगी। ठीक है, ये आज़ादी से पहले ही कांग्रेस ने ये डिसाइड कर दिया था और कांग्रेस इसके फेवर में भी थी, जो कि लिंग्विस्टिक जो हमारी भाषा और जो एक रीजनल कल्चरल है उसके बेसिस पे हमारे कल्च हमारे स्टेट्स को डिवाइड करना चाहिए, लेकिन ये ब्रिटिशर्स नहीं मानते थे। ठीक है, अब इसमें दिक्कत क्या आई? दिक्कत ये आई आफ्टर इंडिपेंडेंस जब हमारी कंट्री में हमारे देश के ही लोग गवर्न करने लगे, एक एजुकेटेड क्लास जब सेंट्रल गवर्नमेंट में आया और सेंट्रल गवर्नमेंट को कंट्रोल करने लगा, तो उसके दिमाग में एक बात आई कि अगर हम भाषा के हिसाब से और कल्चर के हिसाब से अगर डिवाइड करने लगे स्टेट को, तो क्या पता इंडिया इंडिया ना रहे और वो कई सारे स्टेट्स में डिवाइड हो जाए। क्योंकि अभी अभी जब हम आज़ाद हुए थे तो you know कि हम लोगों का जो आज़ादी मिली वो पार्टीशन के बाद मिली। तो पार्टीशन का जो एक फियर था वो हमारे सेंट्रल लीडरशिप में आया और हमारे ऑलरेडी प्रिंसली स्टेट्स थे जो ऑलरेडी 565 स्टेट्स थे अप्रॉक्सीमेटली, उनको यूनाइट किया। अब उनको यूनाइट करने के बाद उनके हिसाब से अगर हम स्टेट ऑर्गेनाइज करें तो उसमें तो और भी ज़्यादा हमें डर थी, क्या बोलते हैं, कहीं वो अपना स्टेट हो तो फिर से मांगने ना बैठ जाए कि इसी बेसिस पे जी कि हमें स्टेट दे दो, और कई सारे और रीजंस थे। तो मेजर फैक्टर ये था कि हमारे जो स्टेट्स थे उन स्टेट्स को हम लोग अगर आज के आज ही रीजनल लैंग्वेज या कल्चर के बेसिस पे कर दें तो हम लोगों को आगे फियर था कि क्या पता जो सेंट्रल गवर्नमेंट के लोग थे उनको फियर था, क्या पता आज़ादी के मांग करने लगे ये लोग, सेपरेट सेपरेट नेशंस की मांग करने लगे और इससे और डिफ़िकल्टी पैदा हो जाए यूनाइटेड इंडिया बनाने में, ठीक है। और इसी चक्कर में इसको थोड़ा प्रोलॉन्ग किया गया और इसको खींचा गया ताकि ये इतनी सोच समझ के एक डिसीजन किया जा सके। इसके बाद एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये भी है कि अगर हम लोग अभी स्टेट्स को डिवाइड लिंग्विस्टिक बेसिस पे करने लगे तो कहीं और भी स्टेट्स और भी लोग इसी बात के चक्कर में पड़ जाएंगे और क्या बोलते हैं जो हमारा major economical social development like social development like रास्ता, हेल्थ केयर सर्विसेज और और भी एजुकेशनल सर्विसेज और भी जो भी सर्विसेज लाइक जो सोशल इकोनो सोशल को सोशल और इकोनॉमिकल सिचुएशंस को अपग्रेड करती है, उसके लिए हमारे पास लोगों को सोचने का वक्त ही ना हो या सोचे ही ना लोग, बस सिर्फ अपना ही सोचने पे आ जाए, अपनी ही लैंग्वेज या अपनी टेरिटरी को डिफाइन करने में लग जाए और जो इम्पोर्टेंट बेसिक नीड्स है उसको भूल जाए और और भी लोगों को जो कॉमन पीपल है उनको और भी तकलीफ़ों का सामना करना पड़े। तो इसलिए अभी के लिए उन लोगों ने थोड़ा प्रोलॉन्ग करने का सोचा। अब इसके बाद क्या हुआ, सबसे मेजर इवेंट इसमें तब आया जब मद्रास प्रोविज़न, जो ओल्ड मद्रास प्रोविज़न है, वहाँ पे तेलुगु के स्पीकिंग लोगों ने ये शुरू कर दिया जी कि हमें हमारा अपना सेपरेट क्या बोलते हैं स्टेट चाहिए, ठीक है। अब इस चक्कर में क्या हुआ, एक मूवमेंट चालू हुआ जो कि विशाल आंध्रा मूवमेंट के नाम पे जाना गया। अब इस मूवमेंट पे जो तेलुगु स्पीकिंग पीपल है उन्होंने बोला जी कि हमें ओल्ड मद्रास प्रोविज़न से ना अपने को अलग करना और हमें अपना अलग स्टेटहुड चाहिए। जो ओल्ड मद्रास प्रोविज़न था उसमें आंध्र प्रदेश और आज के तारीख में तमिल तमिलनाडु, केरला, कर्नाटका जो भी है और अब तेलंगाना भी उसी पार्ट में आता था, ठीक है। तो इसलिए क्या हुआ कि जब ये डिमांड आने लगी तो इसके ऊपर काफ़ी सारे कॉन्फ्लिक्टिंग मूवमेंट्स भी शुरू हुए और उस चक्कर में एक बहुत बड़ा मूवमेंट शुरू हो गया जिसे हम बोलते हैं विशाल आंध्रा मूवमेंट, जिसमें कई लोगों ने पार्टिसिपेट किया जो कि तेलुगु स्पीकिंग लोग होते थे, ठीक है। अब इसके बाद सेंट्रल गवर्नमेंट ने क्या बोलते हैं डिसीजन लेने में थोड़ी देरी भी करी। सेंट्रल गवर्नमेंट थोड़ी बातें इस तरीके से करने लगी जिसमें लोगों का उस पर भरोसा हटने लगा। आज अगर कुछ बोलती है तो कहीं कुछ और बोलती है, तो इस चक्कर में सेंट्रल गवर्नमेंट की बातों से लोगों का जो भरोसा उठने लगा, उससे क्या हुआ, इस मूवमेंट को और भी ज़्यादा पावर मिला, ठीक है। इसके बाद इस मूवमेंट में ना गांधी जी के एक बहुत बड़े फॉलोअर्स थे, उन्होंने इसको इस मूवमेंट में हंगर स्ट्राइक शुरू कर दी, जिनका नाम था पोट्टी श्रीरामुलु।
और उन्होंने छप्पन दिन के लिए इस स्ट्राइक मतलब हंगर स्ट्राइक किया। अब जो ये छप्पन दिन के लिए उन्होंने हंगर स्ट्राइक किया, उस चक्कर में उनकी डेथ हो गई और 56 डे के बाद उनकी हंगर स्ट्राइक में डेथ हो गई। और उस चक्कर में एक जो <clears throat> स्टेटहुड का जो डिमांड था, उस चक, उसमें और भी आग में घी का काम किया इस डेथ ने, ठीक है। और इसके बाद काफ़ी लोग बाहर आए और उन्होंने काफ़ी हंगामा किया, जिसके बाद पुलिस ने फायरिंग करी और उन चक, इस फायरिंग और हंगामे में कई लोग इंजर्ड हुए और काफ़ी लोगों की मौत हो गई। इसी कारण इससे देखते हुए सेंट्रल गवर्नमेंट ने थोड़ी सी सेंट्रल गवर्नमेंट को सोचना पड़ा और सेंट्रल गवर्नमेंट ने ये डिसाइड किया कि वो ना एक कमेटी बना, एक कमीशन बनाएगी, सॉरी कमीशन बनाएगी, जिसका नाम बनाया उन्होंने state recognition commission, reorganisation commission, I am sorry, उसका नाम पड़ा स्टेट reorganisation कमीशन, जो कि 1953 में बना। अब इस कमीशन का काम था जो कि ये स्टेट्स की बाउंड्रीज को डिफाइन करे। तो इस कमीशन ने लिंग्विस्टिक बेसिस पे स्टेट की बाउंड्री को डिफाइन किया। अगर आप यहाँ पे नोटिस करो तो इस कमीशन का काम क्या था जो कि वो बाउंड्री डिफाइन करे, राइट, स्टेट्स की बाउंड्री डिफाइन करे, और उसने प्रेरोगेटिव ये लिया जी कि वो लैंग्वेज के बेसिस पे ये स्टेट की बाउंड्री डिफाइन करेगी। अब पॉइंट ये आया जी कि अगर ये, अगर आप ये सोचो जी कि पहला फियर ही क्या था जी कि स्टेट की बाउंड्री के बेसिस पे अगर लैंग्वेज की लैंग्वेज के बेसिस पे अगर स्टेट की बाउंड्री डिफाइन करे तो डिस्प्यूट हो सकता है। लेकिन इस कमीशन का, इस कमीशन ने काम ही ये किया जी कि उसने लैंग्वेज के बेसिस पे ही स्टेट की बाउंड्रीज डिफाइन करी और एक, एक रिपोर्ट तैयार करके भेज दी। अब इसी रिपोर्ट के बेसिस पे गवर्नमेंट ने एक एक्ट पास, पास किया 1956 में, जिसका नाम था स्टेट reorganisation एक्ट। ये पास हुआ 1956 में और जिसके बेसिस पर 14 स्टेट्स हमारी कंट्री में और 6 यूनियन टेरिटरी बनाई गई। अब ये सोच के देखिए जी कि जिसका फियर था और उसी फियर के बेसिस पे काम हुआ और वो आज भी शायद चल रहा है, ठीक है, उसी बेसिस पे, लैंग्वेज के बेसिस पे डिफाइन है हमारे कई सारे स्टेट्स, राइट। अब इसके बाद शुरू होती है बात। अब इस कमीशन के बनाने के बाद ना जो बात शुरू होती है, उससे एक फ़ायदा तो ये हो गया कि जो दूसरे भी स्टेट्स आंध्रा के डिवाइड होने के बाद आ गए थे मांगने के लिए, दूसरे भी लोग, उनकी भी डिमांड को फुलफ़िल किया गया। और जो ये सोच थी ना जी लैंग्वेज के बेसिस पे हम लोग डिवाइड करेंगे तो हम अलग हो जाएँगे, हमारा इंडिया बढ़ जाएगा, उसका उल्टी बात शुरू हो गई, जस्ट ऑपोजिट बात शुरू हो गई कि हमारा, हम लोग अगर डिफरेंट स्टेट्स के लैंग्वेज के बेसिस पर डिफरेंट स्टेट डिफाइन करेंगे तो हम लोगों को ये पावर देता है और सब लोग इससे पावरफुल होते हैं। कैसे होते हैं? उसका रीज़न ये है जी कि जो एक पढ़ा लिखा तबका था सेंट्रल गवर्नमेंट में, वो जो एजुकेटेड क्लास था, उसमें अब जो कॉमन लोग जो उतने वेल टू do नहीं थे, उतने एजुकेटेड नहीं थे, लेकिन उनकी एक वॉइस थी, उनका एक अपना ओपिनियन था, वो भी सुननी जाएगी, क्योंकि वो स्टेट्स डिफाइन कर चुके हैं। अब वहाँ से ज़मीन के लीडर निकलेंगे और ज़मीन से बने हुए लीडर सत्ता में आएँगे, सेंटर में आएँगे और जो उनकी आवाज़ डिफाइन करेंगे, उस स्टेट के लोगों की आवाज़ डिफाइन करेंगे, ठीक है। एक ये फ़ायदा होगा इससे। दूसरा फ़ायदा हमारा ये है कि हमारा जो एक इंडिया डिवाइ, एक जो इंडिया यूनाइटेड हुआ और हम लोग एक डेमोक्रेटिक कंट्री बने। डेमोक्रेसी में क्या होता है जी कि सिर्फ क्या होता है, हम लोगों का इम्पोर्टेंट पॉइंट है हमारी आवाज़ सुननी, सुनी जाती है डेमोक्रेसी में, हमारी एक वॉइस होती है। दूसरा, हमारी वॉइस का सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट ये होता है कि हम लोग इलेक्शन में अपनी पसंद के लोग को वोट देते हैं, राइट। ये डेमोक्रेसी का पार्ट है। तो ये तो रहेगा ही, लेकिन इसके अलावा जब हम एक डिफरेंट डिफरेंट कल्चर्स को रिकॉग्नाइज़ करते हैं स्टेट के तौर पे, तो हम लोगों को ना एक एक दूसरे को रेस्पेक्ट करके एक साथ चलने का भी एक बहुत बड़ा एक प्राउड मोमेंट आता है। फॉर एन इंस्टेंस, अगर हम किसी कल्चर, जैसे हम कुछ खाते हैं, कोई कुछ और खाता है जो हम नहीं खाते, just opposite of that thing, कि हम जो खाते हैं वो वो नहीं खाते, जो हम जो पहनते हैं वो नहीं पहनते, हम जो रहते हैं जैसे वैसे वो नहीं रहते, लेकिन हम यूनाइटेड हैं एज एन इंडिया। तो ये एक जो कल्चरल डिफरेंस होने के बाद भी, लिंग्विस्टिक डिफरेंस प्लुरलिटी होने के बाद भी हम जो यूनाइटेड हैं, इसका एक जो प्राउड मोमेंट और एक जो अच्छी चीज़ है हमारी कंट्री की, वो और सामने आएगी। हम लोग सिर्फ एक इलेक्ट्रिक इलेक्ट मतलब इलेक्शन लड़के वोट दे के ही यूनाइटेड नहीं है, हम एक दूसरे की सभ्यता को रिस्पेक्ट देते हुए, सम्मान देते हुए भी एक साथ हैं। इसका भी एक बहुत बड़ा क्या बोलते हैं, इंडिया का एक प्राउड मोमेंट और हमारा एक प्राउड मोमेंट होगा, और जो कि बहुत एक अच्छी चीज़ है। तो यही चीज़ें इस पार्ट के reorganisation of states में डिफाइन है। इसके अलावा और भी कोई और पॉइंट्स होगा तो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा। एट प्रेजेंटली आप लोगों को मैं इसी पॉइंट पे इसको ख़त्म करूँगा। Thank you.